साहो की जानकारी हुई लीक, बॉक्स ओफिस पर दुबारा कब जेको तयार है प्रभास मेगा फिल्म सीरी जबाहु बली की शांदार सफलता के बाद फैंस को सुपर स्टार प्रभास की अगली फिल्म साहो का बेसबरी से इंतजार है प्रभास की फैन पॉलोविंग ऐसी है कि इस फिल्म से जुड़ी छोटी से छोटी ख़बर भी सोशल मीडिया पर आते ही च्छा जाती है अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि साहो एक पूर आक्शन फिल्म होगी तो आप खुश हो जाएए क्यूंकि इस फिल्म में आपको आक्शन के साथ रजनी कांत की फिल्मों की तरह दमदार कॉमेडी भी देखने को मिलने वाली है ख़गरों की माने तो साहो में प्रभास ने अपने फेवरेट स्टार रजनी कांत की स्टाइल कॉपी की है वे फाइट सीन के समय सिर्फ एक्शन नहीं करेंगे बलकि अपनी कॉमेडी से आपको हनसाने वाले भी हैं फिल्म में कॉमेडी के लिए अच्छी टाइमिंग ली गई है और गुद्बू दाने वाले डायलॉग भी लिखे गए हैं फिल्म की कहानी के बारे में बात करें तो आपको बता दें कि प्रभास एक इंटरनाशनल एजेन बने हुए हैं जिनका डबल रोल है फिल्म की शूटिंग भारत और दुबई में हुई है साहो फिल्म में प्रभास के अपोजिट श्रद्धा कपूर है इसके अलावा चंकी पांडे, जैकी श्रॉप, नील नितिन मुकेश, मंदिर अबेदी, महेश मांजरेकर, अरुण विजे, आदित श्रिवास्तव जैसे कई बड़े एक तरंग का नाम शामिल है बताया जा रहा है कि ये फिल्म इस साल के मद्य में रिलीज़ की जा सकती है हाल ही में इस फिल्म से एक मिनट बाइस सेकेंड वाला एक वीडियो शेर किया था जिसमें शूटिंग सेट के दिश्चे दिखाए गए वीडियो में फिल्म के डायरेक्टर शुजीत के अलावा क्रियेटिव मेंबरों का परिचे करवाया गया और एक एक्शन सीम की प्रेक्चिस भी दिखाई गई जानकारी के मताबिक इस सीम को शूट करने में 60 दिन लगे और 4 सालोगों ने मिलकर काम किया